जब साहीवाल गाए इतनी अच्छी हो और इतनी अच्छी क्वाल्टी ली हुई हो और दूद की बात के जाए तो 13 से 14 लेटर जिसके निचे दूद बिल्कुल तियार हो और दूद देन के अगर शम्ता की बात की जाए तो 16 लेटर के प्लस ये दूद देन के शम्ता रखती हो तो हर किसान बे ऐसी गोमाता खरी दिना चाहते हैं नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं रावजी डैरी फारम और मैं गोरी शेंकर तो आज हम आपके लिए एक गई की लाई मिलकिंग लेके आई हैं और साही वाल के अंदर बहुत ही शानदार बहुत ही बढ़िया सुन्दर सी गोमाता और बच्डी वाली गाय यानि की पीछे फीमेल काफ है तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर कर अखीर तक जरूर देखें तो जिस से की आपको हर तरह की गाय के बारे में पूरी जानकरी गाय प reper उठाती है या नहीं गाय दूद निकालते बक्त लाट मारती है या नहीं तो आपको पूरे नुच्छे पूरी जानकरी मिलसके जो भी वाय इस वीडियो को देख रही हैं और शाम की मिल्किंग की वीडियो वो भी इसकी आपके साम साथ में शेयर की जाएगी तो जो भी वाइस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेगे हो कि हम देशी कोगंश पे हर रोज वीडियो लेके आते रहते हैं जो दूसरे थनकी आप दार देख रहे हो गोल मोटी दार है बिलकुल शांत सवाब की है और ये तीसरे थनकी दार और ये चोते थनकी दार ताजी ब्याई हुई है दो दिन गाय को डिलिवरी को हुए हैं तो बहुत ही शांदर हो, सुंदर सी गोंधा-जवाज हम सेल के लिए उपलब्द करवा रहे हैं भिल्कुल शांत है, बहुत ही शांदर, बहुत ही बढ़िया तो जो अच्छी quality के अंदर अच्छी साही वाल गाय के अंदर जो किसान भाय खरीद न चाहते हैं और जो बोलते हैं के हमारे को शुद्ध साही वाल चाहिए तो इसजो किसान भाय खरीद न चाहते तो आज उनके लिए बहुत ही अच्छी choice हो सकती है मिलकिंग की वीडियो थोड़ी स्पीट बढ़ा दीगे क्योंकि वीडियो बहुत ज्यादा लंबी हो जाती है तो वीडियो को आप स्टार्टिंग से लेकर का खीर तक जरूर देखें क्योंकि लास्ट के अंदर आपको कितना गोमाता ने दूद दिया है वो तोल करके भी दिखाया जाएगा इसलिए आप मिलकिंग को कंपलीट और पूरा जरूर देखें कहां पे आए गोमाता तो वो भी आपको बता देता हूँ कि बिलेज कमीनपुरा जिला शिरिकंगाने कर राजस्तान के अंदर उपसित है तो यहाँ पर आकर कि आप बिजट करके आप अन्य गाये भी खरीज सकते हैं इस गाये को जो पसंद आती है इसको ऑनलाइन बुकिंग करके भी आप गाये बुक कर सकते हैं बहुत ही शानदार सुन्दर से जो आप गाये देख रही हैं तो यहाँ पर कितने अच्छे पीट-फुठे के साथ में हैं दूसरी बात मैं सबी दोस्तों के मित के साथ एक भार फिर से शेर करना चाहँँगा कि अगर अपनी गाए साहिवाल की गाए है तो उसके साहिवाल गाए का ही सिमन बुल का सिमन यूज़ करना चाहिए या फिर साहिवाल बुल से ही उसको मैटिंग करवाना चाहिए क्योंकि जो आने वाली गाये बचडा या बचडी है तो वो आपको उत्तम नसल के प्राप्त हो सके हम रेंतर यही प्रयास करते हैं कि अगर आपके पास थार पारकर की गाये है तो थार पारकर गाये का ही सीमन लगवाना चाहिए अगर आपके पास साही वाल गाये है तो साही बुल के जो साहिवाल बुल है तो उसको उत्तम नसल के बुल का ही सीमन यूज़ करना चाहिए जिससे के आने वाले जो बच्डा या बच्डी जो भी होगी तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया बहुत ही फाइदमद होगी तो जो भी बाइस मिल्किंग वीडियो चल रही है म मिल्किंग वीडियो कंप्लिट देखा हैं कंप्लिट देखने के बाद में आपको जितना दूद दिया इसको तोल करके दिखाए जाएगा नाप करके विस गाये ने कितना दूद दिया है और शाम की मिल्किंग भी आपको दिखाई जाएगी तो दो दो टाइम की मिल्किंग दिखा करके आप गया अच्छी तरह से देख करके खरी सकते हैं Complete Milking की वीडियो है जो Complete Milking की वीडियो जरूर देखें Location भी मैंने बता दिया रगे इसकी गया की डिटेल की बात करों तो अभी एगा सेगें टाइम के जाने कि दूसरी बार अभी इसने बच्चा दिया है फीमेल काफ है बच्चरी वाली गाय है दूसरी बच्चा दिया है उसकी दूद देनी के शमता 15-16 लिटर के प्लस की है उसकी अभी ऐटे टाइंग जाने के बाकर घ्राइए, तो जो वह खृइदना चाहते हैं सक्रीन पे आप नंबर देख रहें से नंबरों पे कॉल करके वाटसअप मेसेज़ करके आप इस गाय के बारे में फोर अधिक जानकर ले सकते हैं जो कि सान भई हमारे यहां बेफारन पर आकर आकर के गाय लेके जाना चाहता थो हमारे फारम जाता है तो दू टाइम की तेन टायम की मिलकिंग देख करके पिर आप गाये खरी सकते हैं हम यह क्याना चाते हैं कि किसी भी किसान भाई के साथ में दूख्खा ठकी वाली वह बात बिल्कुल भी नहो तो एक टाइम या दो टाइम या तेन टेम जितनी भी आपका इच्छ हो, जो गाई delivery होई हुई है, तो वो अच्छे पर जाग अगया हो बिल्कुल खत्म हो जाएं. किसी तरह की ये बात ने हो कि गाई ने कितना दूद है, जाग बिल्कुल खतम करने के बाद में फिर तूद आपको नाप करके दिखाया जाएगा इसलिए हर बाइसे नरोद रहता है कि जो भी वीडियो अब गाय की वीडियो अपलोड होती है उस वीडियो कम्पलिट जुरूर देखा करें जिससे कि अपने उसके बारे में पूर्ण रूप से पूरी जानकरी मिल सके है ये एक लिटर हुआ ये दो लिटर हुआ और ये तीन लिटर और ये च्यार लिटर और ये पांच लिटर और ये छै लिटर और ये साथ लिटर तो नमस्कार दोस्तो जैहिंद जैगोमाता